नमस्कार स्वागत है अपका वीके न्यूस में बोईंग 777 कौलालंपूर एरपोर्ट पर चप्त कर लिया गया है इसका कारण था कि नेशनल रिम्रान की सरकार पैसे नहीं चुका पाई तो मलेशिया ने उनका प्लेइन चप्त कर लिया और खबर थी कि यातरियों को जलील करके बाहर भीज दिया गया है अब इसमें एक बड हесाब से इंटरनेशनल डेस्ती है इस इंटरनेशनल बेस्ती के बाद पाकिस्तान के डानेशन समेट कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि जिस कंपनी ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एर लाइन्स को ये बोईंग 777 यातरी वीमान लीज पर दिया था उसक को घलत दिखाने के कोशिश की जा रही है यह तो वही जाने पर इस रिपोर्ट के हिसाब से लगता है कि ना मोदी न से न एक भारती ने पाकिस्तान को उसकी ओकात खेर वो भी नहीं है जो याद दिलाए जा सकें क्योंकि चीन से इनोंने पहले ही लिए रखा है मोटा कर्स यह जितनी पाकिस्तान की बेश तो इमरान खान माफ की जहिए का नशडी इमरान ने पूरी दुनिया में करवाई है उससे पूरे पाकिस्तान की कौम को आटे डाल का भाव पता चल चुका है पहले ही वहाँ लोग भुकमरी से जी रहे थे पाकिस्तान को तो लोग अब ये भी नहीं कह सकते हैं कि बंदर के जाने अद्रक का स्वाद क्योंकि अद्रक के भाव तो वहां सोने की चमक को भी फीकी कर रहे हैं। वैसे दुबाई के पैसे भी इने चोकाने हैं। तो अब इम्रान क्या बकरियों को दाव पर लगाएंगे या फिर पाव पाव भर के आइटम रहडी पर लेके निकलेंगे या फिर से चीन के पास अपनी वही कथित पुरानी आदत जिसकी वह जान जाते अपनाएंगे। वैस कर दो अपनाएंगे।